नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज यादव और आप देख रहे हैं टारगेट 99 चैनल। दोस्तों, आज इस वीडियो में लूसेंट वस्तुनिष्ठ सामान्य ज्ञान का यह तेरहवां वीडियो लेकर के प्रेजेंट हुए हैं, जिसमें हम मराठा साम्राज्य यानी सोलह से 1720 ईस्वी तक की घटनाक्रम का चर्चा करेंगे एवं इसमें मराठा राज्य राज्य संघ यानी 1720 से लेकर के 1818 तक की घटनाक्रम को चर्चा करेंगे। दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लें ताकि मेरे द्वारा डाला गया वीडियो का हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो आइए देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। मराठा राज्य सोलह से 1720 व मराठा राज्य संघ 1720 से 1818। मराठों के उत्कर्ष के महत्वपूर्ण कारण क्या थे? तो उत्कर्ष का महत्वपूर्ण कारण था महाराष्ट्र के भौगोलिक स्थिति, औरंगजेब की हिंदू विरोधी नीति, मराठा धर्म सुधार का प्रभाव एवं शिवाजी का जुझारू व्यक्तित्व। तो इसका सी नंबर आंसर सही होगा। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, मराठों मराठों ने सर्वप्रथम किसके अधीन कार्य कर प्रशासनिक अनुभव प्राप्त किया? तो यह देवगिरी के यादव के अधीन किए थे। नेक्स्ट प्रश्न है, मराठों के बरगिरी यानी गुलीरा युद्ध प्रणाली या छापामार युद्ध प्रणाली गुण का सबसे पहले और सबसे अधिक उपयोग किसने किया? तो यह मलिक अंबर ने की। निम्नलिखित में से गुरीला युद्ध का पथ प्रदर्शक कौन था? शिवाजी। शिवाजी के प्रशासन में पेशवा का कहा जाता था। पेशवा किसको कहा जाता था? तो पेशवा प्रधानमंत्री को कहा जाता था। नेक्स्ट प्रश्न है, चौथ क्या था? चौथ क्या था? तो पड़ोसी राज्यों पर शिवाजी द्वारा लगाया गया भूमि कर। नेक्स्ट प्रश्न है, मराठा राज्य का दूसरा संस्थापक किसे कहा जाता है? बालाजी विश्वनाथ को कहा जाता है। निम्नलिखित यूरोपीय शक्ति में किसने शिवाजी को तोपें प्रदान की? तोपें जो कि अंग्रेज के द्वारा प्रदान किया गया। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न नेक्स्ट प्रश्न है, शिवाजी ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों को हस्तांतरित किया? तो यह पुरंदर की संधि द्वारा किया। शिवाजी का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? तो यह रायगढ़ में हुआ था। किसके शासनकाल में मराठा प्रमुख संभाजी की हत्या कर दी गई थी? संभाजी की हत्या जो कि औरंगजेब के शासनकाल में कर दिया गया था। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी?
रायगढ़। पानीपत का तीसरा लड़ाई सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में किन के बीच हुआ था? तो यह पेशवा बाजीराव द्वितीय एवं अहमद शाह अब्दाली के बीच हुआ था। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, शिवाजी सर्वाधिक प्रभावित थे। किससे प्रभावित थे? जीजाबाई से प्रभावित थे। अष्ट प्रधानमंत्री परिषद किस शासक के शासनकाल में थे? तो यह शिवाजी के शासनकाल में थे। नेक्स्ट प्रश्न है, शिवाजी के राजनीतिक गुरु एवं संरक्षक कौन थे? तो दादाजी कोंडदेव थे। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न में सुमेलित करना है। सूची एवं सूची सेकंड। सूची फर्स्ट में शाहजी भोसले शिव शिवाजी के पिता का नाम था। जीजाबाई शिवाजी के माता का नाम था। समर्थ रामदास जो कि शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु के नाम था तथा दादाजी कोंडदेव जो कि शिवाजी के संरक्षक के नाम था। नेक्स्ट प्रश्न है, शिवाजी को कर्म दर्शन का उपदेश देने देने वाले एवं शिवाजी के पुत्र संभाजी को मराठा को संगठित करने और महाराष्ट्र धर्म को प्रचार प्रसार करने का उपदेश देने वाला मराठा संत थे। तो मराठा संत कौन थे? तो यह समर्थ रामदास थे। नेक्स्ट प्रश्न है, दासबोध के रचनाकार कौन थे? दासबोध के रचनाकार समर्थ रामदास थे। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, लॉर्ड लॉर्ड वेलेस्ली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार था। तो प्रथम पेशवा बाजीराव द्वितीय था। सरंजामी प्रथा किससे संबंधित है? सरंजामी प्रथा किससे संबंधित है? तो बताइए, यह प्रथा मराठा भूराजस्व व्यवस्था से संबंधित है। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, वह कौन सेना नायक था जिसे बीजापुर के सुल्तान ने पंद्रह सौ उनसठ ईस्वी में शिवाजी को शिवाजी को शिवाजी को जिंदा जिंदा या मुर्दा पकड़कर लाने के लिए भेजा था? तो यह अफजल खान <clears throat> ने भेजा था। शिवाजी मुगलों की कैद से भाग, भागने के समय कौन से नगर में कैद थे? तो ये आगरा <clears throat> Agra में कैद थे। ग्वालियर राज्य की स्थापना किसने की? ग्वालियर राज्य की स्थापना जो कि जीवाजीराव जीवाजीराव सिंधिया ने की। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, एक इतिहासकार ने पानीपत की तीसरी लड़ाई को स्वयं देखा, वह कौन था? बताइए। तो वह काशी राज पंडित था। नेक्स्ट प्रश्न है, शिवाजी द्वारा दुर्गों पर किए गए अधिकार का सही क्रम बताइए।
तो सही क्रम था सिंहगढ़ सिंहगढ़ या कोंडाना, उसके बाद तोरंग, उसके बाद पुरंदर, उसके बाद रायगढ़। आइए नेक्स्ट प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न है सुमेलित करना है, इसमें घटना है एवं वर्ष है। कौन सी घटना किससे संबंधित है यह बताना है। तो बीजापुर, बीजापुर के सरदार अफजल खान की हत्या सोलह सौ उनसठ ईस्वी में हुई थी। दक्कन के मुगल सूबेदार यानी शाइस्ता खां पर पूना में हमला सोलह सौ तिरसठ में हुआ था। सूरत की प्रथम लूट सोलह सौ चौंसठ में एवं सूरत की दूसरी लूट सोलह सौ सत्तर में हुई थी। बीजापुर के सरदार अफजल खान की हत्या सोलह सौ उनसठ ईस्वी में, दक्कन के मुगल सूबेदार शाइस्ता खां पर पूना में हमला सोलह सौ तिरसठ में हुआ था और सूरत की प्रथम लूट सोलह सौ चौंसठ में एवं सूरत की दूसरी लूट सोलह सौ सत्तर ईस्वी में हुई थी। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, शिवाजी का जन्म कहाँ हुआ था? तो शिवनेर के दुर्ग में हुआ था। शिवाजी औरंगजेब के आगरा दरबार में कब उपस्थित हुए? तो यह सोलह सौ छियासठ ईस्वी में हुए थे। नेक्स्ट प्रश्न है, संभाजी के बाद मराठा शासन को निम्नांकित में से किसने सरल और कारगर बनाया? तो यह बालाजी विश्वनाथ बनाए थे। नेक्स्ट प्रश्न है, शिवाजी के अष्टप्रधान का जो सदस्य विदेशी मामले की देखरेख करता था वह था। तो विदेशी मामलों के देखरेख करने वाला सुमंत था। नेक्स्ट प्रश्न है, शिवाजी को राजा की उपाधि किसने प्रदान की? तो शिवाजी को राजा की उपाधि औरंगजेब ने प्रदान की। शिवाजी ने कब छत्रपति की उपाधि धारण कर अपना राज्याभिषेक करवाया? तो इन्होंने जून सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में राज्याभिषेक कराया। नेक्स्ट प्रश्न है, काशी के किस प्रसिद्ध विद्वान ने शिवाजी का राज्याभिषेक कराया था? तो यह श्री विश्वेश्वर जी गंगा भट्ट ने करवाया था। नेक्स्ट प्रश्न है, अपने राज्याभिषेक के उपलक्ष्य में शिवाजी ने क्या नहीं किया? तो अपनी एक मुहर बनवाई, दूसरा एक नया संवत चलाया, तीसरा है क्षत्रिय कुलवंशता
बैटरिया ओकरा में का ओकरा में।
क्षत्रिय कुलवंतस्ता क्षत्रिय परिवार का आभूषण एवं हैदो धर्मोधर हैदो धर्मोधर द्वारक यानी हिंदू धर्म का उदारक की उपाधि धारण की। ये तीनों सही है। फोर्थ है, सभी प्रकार का कर हटा लिया जो कि गलत है। नेक्स्ट प्रश्न है, शिवाजी का अंतिम सैन्य अभियान था। शिवाजी का अंतिम सैन्य अभियान जो कि कर्नाटक का अभियान था। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, शिवाजी को पहाड़ी चूहा व साहसी डाकू की संज्ञा किसने दी? तो यह औरंगजेब के द्वारा दी गई। शिवाजी के समय में अष्टप्रधान कहा जाता था।
आठ आठ मंत्रियों की एक परिषद को अष्ट प्रधान कहा जाता था। नेक्स्ट प्रश्न है, इसमें सूची फ़र्स्ट एवं सूची सेकंड <clears throat> में सुमेलित करना है। सूची फ़र्स्ट में अष्ट प्रधान के सदस्य एवं सूची सेकंड में उसका अर्थ है, उसका अर्थ बताना है। तो मजुमदार यानी आमात्य, जिसे मजुमदार जिसे आमात्य भी कहते हैं, का अर्थ होता है वित्त एवं राजस्व मंत्री। वाक्यान्विष या मंत्री, वाक्यान्विष मंत्री को गृह मंत्री कहते थे। सुमंत या दबीर को विदेश मंत्री कहा जाता था। सुरुनविश या सुरनिस या सचिव को शाही पत्र विभाग का प्रधान कहा जाता था। नेक्स्ट प्रश्न है, सर ए नौबत का अर्थ था। सर ए नौबत का अर्थ था सेनापति। शिवाजी की भू राजस्व व्यवस्था के संदर्भ में क्या सत्य है? तो शिवाजी ने रस्सी द्वारा माप के स्थान पर काठी एवं मानक छड़ी का प्रयोग का प्रचलन किया, यह सही है। दूसरा, भू राजस्व यानी लगान की दर आरंभ में कुल उपज का तैंतीस परसेंट थी, जो बाद में बढ़ाकर चालीस परसेंट कर दिया, यह सही है। थर्ड है, शिवाजी ने जमींदारी एवं जमींदारी के जमींदारी का विरोध करते हुए रैतबाड़ी व्यवस्था को अपनाया, तो यह सही है, इनमें सभी सही है। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, चौथ यानी मुगल क्षेत्रों की भूमि एवं पड़ोसी राज्य की आय का चौथ हिस्सा यानी पच्चीस परसेंट होता था। इस कर को किस वंश के शासकों ने वसूला? तो मराठा वंश ने इस कर को वसूला। नेक्स्ट प्रश्न है, सरदेशमुख की वसूली शिवाजी इस आधार पर करते थे कि वे महाराष्ट्र के पुश्तैनी यानी सरदेशमुख प्रधान मुखिया है। सरदेशमुखी राजस्व का कितना प्रतिशत होता था? तो यह दस परसेंट होता था। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, मराठा काल में अस्थायी घुड़सवार सेना एवं अस्थायी घुड़सवार सेना कहलाती थी। तो अस्थायी घुड़ सेना को पागा यानी बर बरगीर एवं अस्थायी घुड़सवार सेना को सिलह सिलहदार कहा जाता था। नेक्स्ट प्रश्न है, मराठा कालीन घुड़सवार सेना में एक हवलदार के अधीन कितने घुड़सवार होते थे? तो एक हवलदार के अधीन कुल पच्चीस घोड़े होते थे। नेक्स्ट प्रश्न है, मराठा कालीन पैदल सेना में एक नायक के अधीन कितने नायक का पैदल सैनिक होते थे? तो कुल नौ पैदल सैनिक होते थे।
नेक्स्ट प्रश्न है, शिवाजी ने मजबूत नौसेना का गठन किया। शिवाजी का प्रथम नौसैनिक बेड़ा कहाँ स्थापित था? तो यह कोलाबा में स्थापित था। किसने प्रतिनिधि पद का सृजन किया जो पदक्रम में पेशवा से भी ऊपर था? तो यह राजा राम द्वारा स्थापित किया गया। नेक्स्ट प्रश्न है, शिवाजी के बाद क्रमशः दूसरा छत्रपति एवं दूसरा पेशवा कौन बना? तो शिवाजी के बाद संभाजी एवं कवि कलश बने। नेक्स्ट है, सुमेलित करना सूची फर्स्ट एवं सूची सेकंड को। सूची फर्स्ट में छत्रपति हैं एवं सूची सेकंड में उसका शासनकाल दिया हुआ है। तो बताइए कि इसमें सुमेली कौन सा सही है? तो संभाजी का जिसका शासनकाल 1680 से सोलह सौ नवासी यानी कुल नौ साल का रहा। उसके बाद आए, उसके बाद राजा राम आए। राजा राम सोलह सौ नवासी से सत्रह सौ तक इन्होंने ग्यारह साल रहा। उसके बाद राजा राजा राम के बाद ताराबाई आए। ताराबाई जो कि सत्रह सौ से लेकर सत्रह सौ आठ आठ तक रहे और सत्रह सौ आठ के बाद साहू फर्स्ट जो कि सत्रह सौ आठ से लेकर सत्रह सौ उनचास तक रहे। किस मराठा शासक के शासन काल को पेशवाओं के शासन काल के नाम से जाना जाता है? तो बताइए, यह साहू के काल को माना जाता है। मराठा मंडल या मराठा राजसंघ की स्थापना किस पेशवा के समय हुई? तो यह बालाजी विश्वनाथ के समय हुई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, मुगलों एवं मराठों के बीच हुई सत्रह सौ उन्नीस ईस्वी की संधि को रिचर्ड टेम्पल ने मराठा साम्राज्य मैग्ना कार्टा कहा। यह संधि बालाजी विश्वनाथ एवं सैयद बंधु ने किसके नाम पर की? तो यह मराठा छत्रपति साहू एवं मुगल बादशाह रफ़ी उद रजात के नाम पर की। नेक्स्ट प्रश्न है, मराठा साम्राज्य की सबसे बहादुर महिला कौन थी? ताराबाई। मराठा साम्राज्य की सबसे बहादुर महिला ताराबाई थी। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, वह वह अंतिम छत्रपति कौन था जिसने संपूर्ण अधिकारों का भोग किया और जिसके बाद मराठा छत्रपति नाम के राजा रह गए और धीरे धीरे सारी शक्ति पेशवा के हाथ में चली गई? तो यह साहू फर्स्ट रहे थे। नेक्स्ट प्रश्न है, यही समय है जब हम विदेशियों यानी मुगलों को अपने देश से निकालकर अमर कीर्ति का अर्जन कर सकते हैं। यदि हम इस सुत, इस सुख रहे पुराने वृक्ष के तने का आघात करेंगे तो उसकी शाखाएँ अपने आप ही गिर जाएगी। यह किसने कहा? तो यह जो कि बालाजी राव फर्स्ट के द्वारा कहा गया।
नेक्स्ट प्रश्न है, किसे लड़ाकू पेशवा और हिंदू शक्ति का अवतार कहा जाता था? तो हिंदू शक्ति का अवतार बाजीराव फर्स्ट को कहा जाता था। निम्न में से किसने पुर्तगालियों से सालसेट सालसेट एवं बसीन के द्वीपों को छीना? तो यह बाजीराव फर्स्ट है। किस पेशवा ने मुगल बादशाह मुहम्मद शाह रंगीला को मराठा शक्ति की एक झलक दिखाने के लिए सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी में दिल्ली पर आक्रमण किया और मुहम्मद शाह को मालवा की सूबेदार पेशवा के नाम करने के लिए विवश किया? तो यह बाजीराव फर्स्ट ने किया। किस समय में मराठा शक्ति अपने चरमो चरमोत्कर्ष पर पहुँची तथा साथ ही मराठा शक्ति का पतन भी आरंभ हुआ? तो यह बालाजी बाजीराव के साथ हुआ। नेक्स्ट प्रश्न है, पेशवा बाजीराव एवं छत्रपति राम राजा के बीच हुए संगोल संधि 1750 ईस्वी के संबंध में क्या सत्य है? तो वह बताइए, इसमें कौन सत्य है? तो इनमें सभी सत्य है। फर्स्ट है, यह संधि पूना सम्मेलन में सभी प्रमुख मराठा सरदारों की उपस्थिति में किया गया। नेक्स्ट है, छत्रपति रामराजा द्वारा संगोलो नामक दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने के कारण यह संगोल संधि कहलाया। तीसरा है, केंद्रीय सरकार का पूरा दफ्तर सतारा से पूना कर दिया गया एवं पेशवा राज्य का सर्वे सर्वा बन गया। नेक्स्ट प्रश्न है, किस मराठा किस मराठा सरदार ने पूर्व में बंगाल, बिहार, उड़ीसा में 1741 से सत्रह सौ इक्यावन के बीच मराठा शक्ति का प्रसार किया और बंगाल के नवाब अलीवर्द अलीवर्दी खान को संधि करने पर विवश किया? तो यह रघुजी भोसले। नेक्स्ट प्रश्न है, किस किस मराठा सरदार ने सत्रह सौ अंठावन से सत्रह सौ उनसठ में पंजाब पंजाब विजय किया? तो यह रघु, रघुनाथ राव द्वारा किया गया। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, किसने दिल्ली में मुगल बादशाह की सहायता के लिए रखे गए अपनी सेना का वेतन चुकाने के लिए दिल्ली के दीवान ए आम के, आम की छत से चांदी निकलवा ली? तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर होगा सदाशिवराव भाऊ।
दो मोती जल में घुल गए, सोने की सत्ताईस मोहरें खो गई, चांदी और तांबे की जो हानि हुई उसका कोई अनुमान नहीं लगाया जा सकता। यह किसके संबंध में है? तो यह पानीपत का तृतीय युद्ध में मराठा सेना का विनाश से है। नेक्स्ट प्रश्न है, पानीपत का तृतीय युद्ध में मारे जाने वाले दो महत्वपूर्ण सैन्य सैन्य सरदार थे। कौन कौन सैन्य सरदार थे तो वह बताना है। तो अब विश्वास राव एवं सदाशिवराव भाऊ थे। नेक्स्ट प्रश्न है, किस इतिहासकार ने पानीपत का तृतीय युद्ध का निर्णायक युद्ध था? मराठा सेना की मुकुटमणि वही गिर गई थी और इस युद्ध के पश्चात मराठों के अखिल भारतीय साम्राज्य का स्वप्न नष्ट हो गया। तो यह जादूनाथ सरकार द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न है, शिवाजी के बाद किसने गुरिल्ला युद्ध का, का संचालन किया? बाजीराव फर्स्ट। किस मराठा पेशवा को मैकियावेली कहा जाता था? नाना फडणवीस को। निम्न में से किसने पानीपत की तृतीय युद्ध में संगठित मराठा सेना का नेतृत्व किया? सदाशिवराव भाऊ। नेक्स्ट प्रश्न है, पानीपत का तृतीय युद्ध के परिणाम में पेशवा बालाजी बाजीराव को हरा आघात लगा दी जिससे उसकी मृत्यु हो गई। बालाजी बाजीराव के बाद बने पेशवाओं की कालानुसार सजाइए। तो सबसे पहले माधवराव, उसके बाद नारायण राव, उसके बाद माधवराव नारायण थे, उसके बाद बाजीराव द्वितीय थे। नेक्स्ट प्रश्न है, वर्ष सत्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में दिल्ली की गद्दी पर शाह आलम द्वितीय को पुनः स्थापित करने वाला मराठा सरदार था। तो यह सहदाजी सिंधिया थे। नेक्स्ट प्रश्न है, किसे अंतिम महान पेशवा कहा जाता है? अंतिम महान पेशवा माधवराव को कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, किस पेशवा के अबोध होने के कारण मराठा राज्य की देखरेख बड़ा भाई यानी बड़ा भाई नाम की बारह सदस्य की एक परिषद करती थी? तो यह माधवराव नारायण यानी सवाई माधवराव द्वितीय।
नेक्स्ट प्रश्न है, किसके शासनकाल में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध 1775 से बेरासी हुआ? तो यह माधवराव नारायण के मध्य के शासनकाल में हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न है, द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध जो कि 1803 से 6 एवं तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध जो कि 1817 से 1818 के मध्य के समय में मराठा पेशवा था। तो बताइए, तो इस टाइम बाजीराव द्वितीय थे। मराठा साम्राज्य का अंतिम पेशवा था, अंतिम पेशवा बाजीराव द्वितीय थे। सुमेलित करना सूची फर्स्ट एवं सूची सेकंड को। एक तरह सूची फर्स्ट में संधि का नाम, सूची सेकंड में है वर्ष। सूरत की संधि सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में, पुरंदर की संधि सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में, बड़गांव की संधि सत्रह सौ नवासी ईस्वी में एवं सालबाई की संधि सत्रह सौ बेरासी ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट, देवगांव की संधि अठारह सौ तीन ईस्वी में, सूरजी सूरजी या अर्जुन गांव की संधि अठारह सौ तीन ईस्वी में एवं राजपूत राजपुर घाट की संधि अठारह सौ पाँच ईस्वी में हुई थी। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, तृतीय तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध सत्रह अठारह सौ सत्रह से अठारह सौ अठारह के दौरान हुई सबसे अंतिम संधि थी। तो सबसे अंतिम संधि जो कि कानपुर की संधि थी। नेक्स्ट है, मराठा सचिवालय कहलाता था। फाद फाद जो कि मराठा सचिवालय कहलाता था। नेक्स्ट प्रश्न है, तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध जो कि अंग्रेजों एवं मराठों के बीच अंतिम युद्ध था का क्या परिणाम हुआ? इसका परिणाम था पेशवा का पद समाप्त कर दिया गया एवं बाजीराव द्वितीय को पेशवा पेंशन याफ्ता बनाकर बिठूर यानी कानपुर के निकट में रहने के लिए भेज दिया गया। दूसरा भी सही है, पेशवा के प्रदेश पूना के अंग्रेजी राज्य में मिला लिया गया। तीसरा भी सही है, अन्य छोटे छोटे मराठा राज्य कंपनी के अधीन हो गए। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, किस मराठा किस मराठा सरदार ने सेना का गठन यूरोपीय ढंग से किया? तो महादाजी सिंधिया जो कि मराठा सरदार का गठन यूरोपीय ढंग से किया था। आइए नेक्स्ट प्रश्न, इसमें सूची फर्स्ट एवं सूची सेकंड में सुमेलित करना है। सूची फर्स्ट में राज्य क्षेत्र है एवं उसका संस्थापक बताइए किस तरह किसका संस्थापक कौन थे? तो बड़ौदा का संस्थापक गायकवाड़ थे, इंदौर के संस्थापक होलकर, नागपुर का संस्थापक भोसले एवं ग्वालियर का संस्थापक सिंधिया थे। आइए नेक्स्ट प्रश्न एवं आज का आखिरी प्रश्न को देखते हैं। किसने कहा है कि मराठों का उदय आकस्मिक अग्निकांड की भांति हुआ? तो यह ग्रांड डफ के द्वारा कहा गया। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लें ताकि मेरे द्वारा डाला गया हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो फिर इसी नए उत्साह के साथ नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Thank you, धन्यवाद।